Welcome to the class children. आज देख रहे हैं सब्जेक्ट कंप्यूटर साइंस और ये है वर्किंग विद क्वेरीज का चैप्टर। इस वर्किंग विद क्वेरीज का चैप्टर में हम आज देखने वाले हैं setting relationship between tables. Okay, so ये है सेशन टू। अभी तो हमें पता है कि हम लोगों ने इतना सारा tables क्रिएट किए हैं, याद है ना आपको प्रीवियस सेशंस में सब हम लोगों ने tables क्रिएट किया था और tables में बहुत सारे ऑपरेशंस किए थे। फॉर एग्जाम्पल हम लोगों ने फील्ड ऐड किया था, रिकॉर्ड ऐड किया था, रिकॉर्ड डिलीट किया था, फील्ड को डिलीट किया था और कुछ। ऑलराइट, और आज हम देखने जो देखने वाले हैं वो है सेटिंग अप ऑफ रिलेशनशिप। हम लोगों ने प्रीवियस सेशन में देखा था जहां पे हम क्वेरीज के बात कर रहे थे, वहां पे बोले कि ये जो रिक्वेस्ट है हम लोग दो जगह से ले सकते हैं, दो डिफरेंट टेबल से डेटा भी ले सकते हैं। जब कभी हमें दो डिफरेंट टेबल से डेटा लेना पड़ता है तब तभी हम लोगों को दोनों टेबल पे रिलेशनशिप रखना है। For example we are suppose to connect both the tables. अभी सोचो कि हम लोग स्टूडेंट डेटाबेस क्रिएट कर रहे हैं, सोचो दो tables क्रिएट कर रहे हैं डेटाबेस के अंदर और दोनों टेबल को रिलेट करने वाले हैं। ऑलराइट, रिलेट करने से क्या होगा, यू कैन यूज, क्या यूज कर सकते हो आप, you can start using the data from both the tables at the same time. Okay, so अभी देखने वाले हैं कैसे उसे करेंगे। ऑलराइट, चलो सेशन के अंदर हमें तो पहले माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस खोलना पड़ेगा और एक डेटाबेस भी क्रिएट करना पड़ेगा। हमने तो डेटाबेस टू के नाम पे एक डेटाबेस क्रिएट कर चुके हैं और सोचो कि मैं आज स्टूडेंट के डेटाबेस क्रिएट करने वाली हूँ। ऑलराइट, और दो tables क्रिएट करने वाली हूँ क्योंकि मुझे रिलेशनशिप सेट करना है। ऑलराइट, सो पहले शुरू करते हैं। पहला तो आईडी आईडी तो रहने दो, we'll add name of the student. So student name, क्यों क्यों नेम नहीं यूज करना है, क्योंकि नेम एक कीवर्ड है, you can not use the name. Okay, so student name create करते हैं और उसके बाद क्रिएट करते हैं क्लास। क्लास क्या हो सकता है, ग्रेड तो नंबर्स में ही होगा, सो मैं नंबर्स में क्रिएट करने वाली हूँ। सो ग्रेड, ओके, सो अभी क्या करना है मुझे, ये तो क्रिएटेड है, मैं ये टेबल को सेव करने वाली हूँ। सेव करने कैसे करेंगे, स्टूडेंट वन Okay, समझ में आया आपको? अभी दूसरा मैं मैं करने वाली हूं, next one you will have to create another table. Create में जाके टेबल क्रिएट कर लो। दूसरा टेबल आ गया, देखा S T one is here, table is here. और इसमें भी आईडी की जरूरत है, रहने दो। और यहाँ पर लिखने वाले हैं रोल नंबर। रोल नंबर कौन सा डेटा टाइप होगा? नंबर। सो मैं यहाँ पे रोल नंबर लिखने वाली हूँ और उसके बाद लिखने वाली हूँ लैंग्वेज। ओके, उसके बाद लिखने वाली हूँ लैंग्वेज। लैंग्वेज कौन सी होगा? Text. So language. Okay, so अभी हमारे पास कितने tables हैं? हमारे पास दो tables हैं। ओके, सो हम क्या करने वाले हैं, इसको भी सेव करेंगे और लिखेंगे स्टूडेंट टू। ऑलराइट, समझ में आया आपको? So this is how you create it. याद है आपको हम लोगों को प्राइमरी की भी सेट करना बहुत ही जरूरी है, है या नहीं? यस। सो स्टूडेंट वन का प्राइमरी की कौन सा बनेगा? आईडी, क्योंकि यही यूनिक होगा, है ना? सो, क्या कर सकते हो, you can click on the thing and set as a primary key. अभी तो आईडी जो है ये तो सिर्फ नॉर्मली दोनों के लिए कॉमन फील्ड है। जब कभी आपको प्राइमरी की सेट करना है आप सेट कर सकते हो। ऑलराइट, सो हमें तो पता है a primary key is a unique field, primary key is a unique field, है ना? So we are going to set the primary key and see how to relate the tables. Alright, so यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, we are going to set the primary key. कहाँ पे जाना है हमें? राइट क्लिक करना है टेबल पे, go to the design view. अभी देखा डिजाइन व्यू में ऑलरेडी ये जो है प्राइमरी की सेट हुआ है, याद है ना आपको ये गोल्डन की है ना? सो, ये ऑलरेडी प्राइमरी की सेट हुआ है, मगर डेटा टाइप जो है ये ऑटो नंबर है। मुझे तो ऑटो नंबर नहीं चाहिए, ऑटो नंबर मतलब ऑटोमेटिकली नंबर जनरेट होगा, ये तो नहीं चाहिए। सो मैं निकाल के नंबर डालने वाली हूँ। समझ में आया आपको? सो दिस इज डन। ये तो सेव कर लेते हैं और दूसरे टेबल को भी हम प्राइमरी की सेटअप करनी है। सो, वहां पे भी राइट क्लिक करो, डिजाइन व्यू पे जाओ, ऑलरेडी प्राइमरी की सेट हुआ है। और ये डेटा टाइप को बदलना है, कैसे बदल सकते हैं? You are suppose to click on the data type और change it to the number. Okay, so अभी सेव कर रही हूं। समझ में आया आपको? सो, जब यहाँ पे दोनों हैं, दोनों tables क्रिएटेड है, और ये आपको याद रखना चाहिए कि अब अगर जो tables को आप रिलेट करना चाहते हो वो दोनों tables में एक फील्ड, एटलीस्ट एक फील्ड कॉमन रहना चाहिए। ओके, कब कब रिलेट कर सकते हो? Only when both the tables have at least one field in common. और ये भी दूसरा कंडीशन है, जब कभी ये फील्ड कॉमन बनता है वो कॉमन फील्ड एटलीस्ट एक टेबल में प्राइमरी की होना चाहिए। सो, यही है दो कंडीशंस। पहला कंडीशंस क्या है? पहला कंडीशन है आपको कॉमन फील्ड चाहिए दोनों tables में, दोनों tables में एक जैसा कॉलम चाहिए, एक ही डेटा टाइप का कॉलम चाहिए। ओके, और दूसरा कंडीशन है हम लोगों को ये भी होना चाहिए कि वो कॉमन फील्ड जो है एक किसी भी एक टेबल में एटलीस्ट वो एक प्राइमरी की होना चाहिए। समझ में आया? अभी तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हम लोगों ने दोनों tables में आईडी को प्राइमरी की ही रखा था और दोनों का डेटा टाइप भी एक ही है, नंबर। सो, आपको ये याद रहना चाहिए कि अभी कॉलम नेम, फील्ड नेम एक साथ रहने से डेटा टाइप बदल जाएगा तो रिलेशनशिप सेट नहीं कर सकते हैं। डेटा टाइप सेम होना चाहिए, फील्ड नेम सेम होना चाहिए, ओके, और किसी भी एक टेबल में वो जो फील्ड है वो प्राइमरी की होना चाहिए। समझ में आया आपको? ऑलराइट, सो अभी देखते हैं कैसे रिलेशनशिप सेट करेंगे। ओके, सो आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा डेटाबेस टूल्स। कहाँ पे जाना है? डेटाबेस टूल्स। और डेटाबेस टूल्स में आप देख सकते हो रिलेशनशिप्स। देखा आपको रिलेशनशिप्स। अभी जब आप रिलेशनशिप्स क्लिक कर रहे हो, आप आपके जो कुछ tables इस डेटाबेस में अवेलेबल है वो सब लिस्ट होना शुरू हो जाएगा। हमें तो किस कौन सी टेबल के साथ रिलेट करना है? हमें तो ST1 और ST2 को कनेक्ट करना है, रिलेट करना है। सो, क्या करने वाले हैं? We will click on add. अभी तो एक टेबल जो जिनके कॉलम्स हैं वो सब ऐड कर चुका है, है ना? सो, अभी देखने वाले हैं दूसरा टेबल ST2। सो, अभी दोनों tables यहाँ पे क्या कर रहे हैं? दोनों tables यहाँ पे सेव्ड हैं। हम यहाँ से रिलेट करने वाले हैं, देखते हैं कैसे रिलेट करेंगे। ओके, सो अभी क्या करने वाले हैं? क्लोज। ओके, समझ में आया? So what you going to do, आपको जो कॉमन फील्ड्स है उसे दोनों को हम कनेक्ट करने वाले हैं। कैसे कनेक्ट करेंगे? Click, okay, click and drag.
देखो एडिट रिलेशनशिप्स के अंदर आ गया। अभी कौन सी कौन सी टेबल से कौन सी टेबल को हम लोगों को करना चाहिए? ST1 से ST2, और कौन सी फील्ड और कौन सी फील्ड को करना है? आईडी और आईडी। और आज मैं प्रेस करने वाली हूँ क्रिएट। देखा, समझ में आया आपको? एक लाइन आ गया है उसमें। Yes, so this means both my tables are connected now. It means both my tables are connected now. Okay, अभी सोचो मुझे ये चाहिए, मेरे पास एक आईडी है जो फाइव नंबर का है और वो आईडी का मुझे स्टूडेंट का नाम और रोल नंबर पता होना चाहिए। वो कैसे मैं कर सकती हूँ? अभी तो ये बहुत ही आसान से मिल जाएगा। अभी तो दोनों tables रिलेट कर चुके हैं। सो, यहाँ से एक कॉलम, यहाँ से एक कॉलम भी हम ले सकते हैं। ओके, सो वैसे भी हम, how can you do it? You can relate your tables and get data out of it. समझ में आया आपको? यस। अभी जो एडिट रिलेशनशिप्स क्लिक करते हो तब यू कैन चेंज. देखो स्टूडेंट नेम और आईडी ऐसे रिलेट होगा, मगर ये रिलेट होने से कोई यूज ही नहीं है क्योंकि दोनों का डेटा टाइप डिफरेंट है, दोनों का फील्ड भी डिफरेंट है। ओके, सो यहाँ से आपको कुछ नहीं ले सकते हो आप। आपको तो चाहिए दो कॉमन फील्ड्स, जो फील्ड्स कॉमन रहेंगे उनसे ही आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो। समझ में आया आपको? So this is how you create relationship between tables. अभी रिलेशनशिप में you can go ahead with the database tools. Okay, आज तो रिलेशनशिप का ऑलरेडी कंप्लीट हुआ है, so it is getting disabled. समझ में आया? So this is how you would be creating relationship between tables. Alright, so so what did we learn today children? हम लोगों ने पढ़ा था कि कैसे दो tables को क्रिएट करके उसका रिलेशनशिप कैसे सेट कर सकते हैं और किसके लिए रिलेशनशिप सेट करना पड़ेगा, क्योंकि हमें क्वेरीज जब हम लोग प्रोसेस कर रहे हैं तब बहुत ही यूजफुल रहेगा। Alright, so please make sure you practice this at your home children. Try out different databases, सिर्फ स्टूडेंट का नहीं, एम्प्लॉय का डेटाबेस या कार गैरेज का डेटाबेस, कुछ भी ऐसे वाला जहाँ पे आप सेव कर सकते हो डेटा को, वहां पे आप यूज करके देखिए और please practice on these sessions. Meet you in the next session children. Bye bye.